कभी सीधे बोल देते हो क्या जाकर नंदी के कानों में कहने का भी एक तरीका है आप लोगों को मालूम होगा ओर तरीका नहीं मालूम बेल पत्री की जो डंडी रहती ना बीच का जो भाग है ज्यान दीर ना जगा सा यह बीच की जो डंडी है फिर से देखिए बेल पत्री के दो पत्ते और उसके पास में जो बीच की जो डंडी का भाग है दिख रहा है आप लोगों को यह बीच की दोपती उसके बीच में जो डंडी का भाग होता है जब हम देवदित महा देव से कोई बात कहने वाले होते हैं बाबा बहुत दुखी हूँ बाबा बहुत तकलीफ चल रही है बाबा मैंने कम्पेटिशन एक्जाम में परिष्चा दी है बाबा मेरे जीवन में ये श्भी और रहे इस डपत्री की जो ये तंडी होती है इस उंग उश्ट से येव मैं तूर बाबा के करण में कहने से पहले यह हाथ को नंदी के उपर रखकर फिरम बाबा के नंदी के कानूं में कहते हैं और चलते समय इस बेल पत्र को अशुक सुंदरी की जगा पर चड़ा कर बापिस सजाते हैं देव अधिद्यों महादेव को पारवती की बात मानना ही पड़ती है और वो कहना ही यह बेल प मिल जाए जिन्दगी में कभी तुमारे जीवन में अगर मोका मिले और कहीं बेल पत्री का ब्रक्ष मिल जाए जिसकी च्छाओं तुमारे उपर पड़ रही हो तुमारे उपर अगर बेल पत्री की च्छाओं पड़ रही हो उसके नीचे बेट कर कभी मोका मिले एक बेल पत का पत्ता मात रख कर आप शिव जी का नाम लेकर जल भी अगर समर्पित कर रहे हो ना तो वह बारा जोतिल लिंग को जल चड़ाने के बराबर फल पर दान करें